खबर दोलपुर से पत्नी के गायब हो जाने से पत्नी ने फासी के फंदे पर लटक कर जान दी दी पत्नी के जाने से मांसिक तनाव में था पत्नी पुलिस ने जान शुरू कर दी है पूर्पूजिले में ही युवक ने पत्नी के गयाग हो जाने पर अपनी जीवन लेला समाप्त कर ली पूर आथमेहत्या कर ली मामला राजकेड़ों अप्खण के गाउं सामोना का है जहां एक 36 स्वर्च के युवक ने फासी के फंदे पर रटक कर अपनी जीवन लेना समाप्त कर ली खटना की सुचना जैसा ही परिजनों को लोगी तो मौके पर लोगों की भीड इखटा हो गई जिन्हों ने युवक को फासी के फंदे से नीचे उता राजा खेड़ा थाना पुलीस को सूचना दी पुलीस ने माके पर पहांच शव को अपने कबजे में लेकर राजा खेड़ा के सरकारी अस्पताल की मोर्चरी में रखवा दिया जहां पुलीस ने परिजनों की तहरीर के आधार पर मामले में मग दर्च करते हुए मृतक युवक के शव का मैडिकल बोर्ट से पोस्ट मार्टम करा दिया है और मामले में जाज शुरू कर दी है मिरतक यूवा की छोटे भाई राम सेवक ने बताया कि मंगलवार की उसके बड़े भाई हरविलास वत्र मुले राम निवासी सुमाना ने पंखे से लटक कर आत्म हत्या कर ली यूवक ने बताया कि इसके भाई की पत्नी पिछले करीब एक हफ्ते से गुमशिदा थी जिसको लेकर उन्होंने धाना पुलीस को भी सूशना दी थी परीजनों को अंदेशा है कि मिरतक निमान सिक्तनाओं में आत्म हत्या जैसा कादम उठाया है फिल्हाल पिलीस ने मिरतक यूवक के पिता भाई पिता भुलाई राम की तहरीर के आधार पर मामले में मर्ग दर्च करते हुए अनुसंदान जारी किया है पेस की कि मेरे लड़का हरविलास ने घर पर घर में भंदा पर लटक के आत्म अत्या कर लिये जिस पर श्रीमान एसेचु साहव में जापता के गां समोना पोचे और लास हरविलास का पंचायत नामा कर लास को हम सी एस सी राजा खेरा में लेकर आए जहां पोश्ट मारटम कराया जाकर उसके परिजनों को लास सुपूर्द की गई है और उसकी पहरीर पर मामला दर्ज कर लिया जिसकी स्रीमान एसेचु साहब द्वारा चांच की जारे मरताग यूगक की पत्ने लापता थे गया हाँ 21-2022 को उसकी पत्नी तामस्योग जी क्या बाद हुई है मेरा भाई था उसने शुवए आथ मक्त्या कर ली उसके पत्नी डिस तारीक से एकषी तारीक से गुम तरीग उसने एक पहार थाने में गुंस्क्नाफी डापी दाब दिए बाई का नाम है बाई का नाम अर्वेलास और पताजी का नाम बढ़ाई रहा हूं उसके पत्नी का नाम साविक प्रीग